नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Fantasy Gully के यूट्यूब चैनल में and welcome to this special set of eight videos that we have just done for you. सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बनाया गया है क्योंकि जो upcoming ICC Women's World Cup है उसके लिए आपको सारी टीम्स का एक बेहतरीन मुआयना कर दिया जाए। सिर्फ और सिर्फ हम उनके स्क्वाड्स के ऊपर नजर नहीं डाल रहे हैं, हम आपको बता रहे हैं कि कौन से ऐसे प्लेयर पिक्स हैं जो कि आपको अपनी फैंटेसी टीम में जब ये टीम्स खेलेंगे तो आपको उन्हें पिक करना ही करना है। इस पर्टिकुलर चैनल पे आपको इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करने वाली सारी टीम्स के ऊपर एक नजर तो मिल ही जाएगा और वो पूरा जो सारा पैकेज है वो आपको एक ही प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो करना बस यही है कि नेक्स्ट वीडियो पे क्लिक करते रहें, सारी जो टीम प्रीव्यूज है आपको इसी चैनल पे मिलती हैं, इसलिए प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइए और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखिए मिल जाएगा आपको एक जादुई लिंक, जहाँ से उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे फट से जाके Fantasy Gully का जो मोबाइल एप्लीकेशन है वो आप डाउनलोड कर दें। वो आप डाउनलोड कर लेंगे तो आपको दुनिया भर की fantasy cricket की जो एनालिसिस है, प्रेडिक्शन है, लाइनअप्स हैं और तो और जो कॉन्टेस्ट है, ये सारा सब कुछ आपको वहीं पे मिल जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो होस्ट हैं इस टूर्नामेंट के, न्यूजीलैंड वुमेन्स टीम के बारे में। बताएँगे आपको कि न्यूजीलैंड टीम जो उनकी पूरी स्क्वाड है वो कैसी लग रही है, क्या उनके स्क्वाड के सबसे बड़े स्ट्रेंथ्स होने वाले हैं। दूसरे तो towards the end of the video मैं आपको क्लियरली बता दूँगा जो मेरे हिसाब से मैं जिन तीन प्लेयर्स को पिक करने वाला हूँ जो कि इस टूर्नामेंट में जाके न्यूजीलैंड की तरफ से गेम चेंजर्स बन सकते हैं और आपके लिए सबसे ज्यादा फैंटेसी पॉइंट्स लाके दे सकते हैं। तो सबसे पहले let's look at the New Zealand women squad. Let's take a look at the squad and I will run you through it. Sophie Devine यहाँ के इस टीम के कप्तान बनेंगे, जिनके पास बहुत सारा एक्सपीरियंस है। She is done this at the international level for a long long time. Amy Satterthwaite का ऑप्शन आ रहा है जो कि टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज रहेंगे और आपके वाइस कैप्टन हैं इस टीम के। सूजी बेट्स के पास वो एक्सपीरियंस है, वो ओपन करने वाली हैं शायद। लॉरा डाउन इनके पास हैं option, Maddy Green, Brooke Halliday, Hayley Jensen, Fran Jonas, Jess Kerr, Amelia Kerr जो कि ब्रिलियंट है in terms of her bowling and batting. Frankie Mackay रहेंगे, रोजमेरी मेयर रहेंगे, गेंदबाज हैं वो केटी मैटिन, हैना रो और लिया तहुहु जो कि और एक बॉलर हैं। ये इनकी स्क्वाड होती है। इनके स्क्वाड पे मैं नजर डालता हूं तो एक बेहतरीन blend of experience and youth है। अभी घर पे जिस तरह से इन्होंने भारत को शिकस्त दी, उससे इनकी वर्ल्ड कप में दावेदारी तो बिल्कुल बनती है। और इस स्क्वाड से आपको वही पता चलता है कि देखिए आपके पास सोफी डिवाइन, एमी सैटरवाइट, इनका ऑप्शन जरूर आ रहा है, सूजी बेट्स का ऑप्शन जरूर आ रहा है जिनके पास वो एक्सपीरियंस है। लेकिन अगर आप यंग प्लेयर्स के बात, बारे में बात करें, जेस कैर हो गए, अमेलिया कैर हो गए, आप या तो फिर लिया तहुहु हो गए, इनसे आपको वो यूथफुल एक्सुबरेंस भी मिलने मिलेगा डेफिनेटली। इसीलिए ये स्क्वाड मुझे काफी बैलेंस लग रहा है। लेकिन इनकी इस टूर्नामेंट में जो जर्नी होने वाली है उस पे थोड़ा सा फोकस करते हैं। देखिए न्यूजीलैंड अपनी जो कैंपेन शुरू कर रहा है चार तारीख को, जो पहला मैच होने वाला है टूर्नामेंट का, ऑफकोर्स होस्ट उसमें फीचर करेंगे, न्यूजीलैंड खेलेगी वेस्ट इंडीज के साथ और वो बड़ा क्रूशियल मुकाबला होने वाला है। It's very important how you start in a particular world cup, इसलिए मैं कहूंगा कि ये चार तारीख वाला मैच इनके लिए क्रूशियल है। सात को बांग्लादेश के खिलाफ खेल रहे हैं ये लोग, टेंथ को भारत के अगेंस्ट मैच है, another marquee fixture for them, क्योंकि रिसेंटली अभी भारत के अगेंस्ट अच्छा परफॉर्म किया है तो वहां पे कॉन्फिडेंट रहेगी न्यूजीलैंड की टीम। तेरह को ऑस्ट्रेलिया के साथ मैच है, ये शायद इनका टफेस्ट मुकाबला होने वाला है। सत्रह को साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट मैच है, बीस को इंग्लैंड के against, again neck to neck teams रहेंगी ये दोनों। और लास्ट गेम जो इनका है वो छब्बीस पाकिस्तान के अगेंस्ट है। देखिए ये जो फॉर्मेट है ये purest format of the world cup है। और तो और मैं आपको बता दूं जिन ग्राउंड्स पे ये मैचेस होने वाले हैं, आप क्राइस्टचर्च की बात कीजिए, ऑकलैंड की बात कीजिए, वेलिंगटन की बात कीजिए, हैमिल्टन, माउंट मैंगनुई या फिर डनेडिन हो गए, ये सारे ग्राउंड्स में ये सेट ऑफ प्लेयर्स को खेलने का बड़ा एक्सपीरियंस है। इनको पता है कि बॉलिंग अगर आप कर रहे हैं तो आपकी लेंथ एग्जैक्टली कैसी होनी चाहिए। मैं एज अ फैंटेसी एनालिस्ट आपको यही सजेस्ट कर सकता हूं कि आप अगर जब भी न्यूजीलैंड गेम खेल रही है तो कोशिश करें कि उनके तरफ से जो बॉलर्स हैं आप उनको पिक करें, क्योंकि इनके पास एबिलिटी है कि ये इन कंडीशंस में अच्छे खासे विकेट ले सकते हैं। अब बात करते हैं कि ये पूरे न्यूजीलैंड स्क्वाड से कौन से ऐसे तीन प्लेयर्स हैं जो मेरे फैंटेसी प्रेडिक्शन बोर्ड में अब मैंने लिख लिया है। आपको अगर नजर आता है वो तो उसमें आप देख सकते हैं। सबसे पहला नाम मैंने लिया है सोफी डिवाइन का, क्योंकि टन्स ऑफ एक्सपीरियंस है। सोफी डिवाइन शायद टॉप ऑफ द ऑर्डर बल्लेबाजी करेंगे और इनसे एक्सपेक्टेशन यही रहेगा कि ये लंबा खेलें, ये पावर प्ले निकालें, ये मिडल ओवर्स तक बल्लेबाजी करें। जितना डीप ये खेल सकती हैं इनिंग्स उतना अच्छा होने वाला है। देखिए 50 ओवर क्रिकेट बड़ा डिफिकल्ट है, उसमें टेस्ट मैच जैसा एंड्योरेंस पांच दिन खेलने को नहीं चाहिए, लेकिन टी ट्वेंटी जितना कम एंड्योरेंस भी नहीं चाहिए। आपको अच्छा खासा स्ट्रेंथ चाहिए, गेम प्ले चाहिए, जिससे कि आप पूरा जो स्ट्रेच ऑफ 50 ओवर्स है वहां पे डोमिनेट कर पाए। और सोफी डिवाइन के साथ वो डिफेंसिव गेम है, पावर गेम जरूर है, मैं इनके साथ परसिस्ट करूंगा। इनके अलावा जो दूसरे प्लेयर आपके बोर्ड पे नजर आ रहे हैं वो है अमीलिया केर का, जो कि सेंसेशनल टैलेंट है। इनके पास एबिलिटी है कि बॉल के साथ तीन चार विकेट तो ले ही लेंगे, लेकिन बैट के साथ बड़े रन्स करते हैं। रिसेंटली हमें हमने भारतीय वुमेन्स के साथ जो सीरीज था वहां पे भी देखा कितनी आसानी से ये रन्स बना रहे थे। पेस के साथ इनके पास एक ऑलमोस्ट हाफ अ मिलीसेकेंड का टाइम ज्यादा रहता है। जितने भी दूसरे बैटर्स आप कंपेयर कर ले, ऐसा लगता है ये स्लो मोशन में बल्लेबाजी करते हैं। और जब बॉलिंग करने आते हैं तो इनके पास काफी वेरिएशंस है, लाइन और लेंथ इनका बड़ा पक्का है, इसीलिए ये मेरे दूसरे पिक है। तीसरे पिक जो इस टीम में मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूं कि अच्छे आपको पॉइंट्स बना के देंगे वो हैं एमी सातरवाइट, जो कि शायद मिडल ऑर्डर या टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करेंगे। Again someone with a lot of experience on her side, game exactly इनको अप, अपनी गेम का बड़ा अच्छी तरीके से पता है, पता है कि इनके मैचअप्स कौन है, स्पिन के हिसाब से कितने एग्रेसिवली इनको खेलना है, पेस के हिसाब से कहां चांसेस लेनी है, वी इन द वी ज्यादा शॉट्स खेलनी है या स्क्वायर ऑफ द विकेट खेलनी है। ये सारा जो गेम अवेयरनेस है, बैटिंग अवेयरनेस है, ये एमी सैटरवाइट में आपको जरूर नजर आएगा। इसीलिए ये मेरे तीसरे प्लेयर हैं जिनको मैं प्रिफर, अब तो at this point of time मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूं कि ये तीन प्लेयर्स आपको सबसे ज्यादा पॉइंट्स बना के देंगे। ये थी न्यूजीलैंड की पूरी टीम की एनालिसिस। इसी चैनल पे आपको जो बाकी कंटेंडर्स हैं इस पर्टिकुलर Womens World Cup के लिए, उन सब के लिए आपको एक इंडिविजुअल वीडियो मिलेगा, एक ही प्लेलिस्ट में आपको वो मिल जाएगा। बस क्लिक करते रहें, नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टीम को देखते रहें, ताकि आप जो होमवर्क करने वाले थे वो होमवर्क हमने आपके लिए ऑलरेडी कर दिया है। प्रो टिप्स आपको मैंने बता दिए हैं न्यूजीलैंड टीम की तरफ से। इस चैनल को आप प्लीज सब्सक्राइब करें क्योंकि बड़ी मेहनत जाती है आपको ये सारा सब कुछ एनालिसिस देने में। बेल आइकन जरूर दबाएं। जैसा कि मैंने कहा कि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वो लिंक मिल जाएगा जहां पे आप Fantasy Gully का मोबाइल ऐप डाउनलोड कर पाएंगे। Download the Fantasy Gully mobile app right now. बात बस इतनी सी है कि अब हुआ न्यूजीलैंड की बात खत्म। इसी चैनल पे आपको दूसरे टीम के वीडियो जरूर मिल जाएंगे और तो और दुनिया भर की fantasy cricket की एनालिसिस के लिए जुड़े रहें Fantasy Gully के साथ। तब तक बाबाशीष को दे इजाजत from the entire Fantasy Gully team. Bye bye.